हम तो बहुत सवाल पूछ चुके हैं साहब, चीन से आपका रिश्ता क्या है? हम तो बार बार पूछते हैं। जब आज से 20 21 साल पहले आपको कहीं का वीजा नहीं मिलता था तो चीन आपका बड़ा स्वागत करता था और आप बार बार चले भी जाते थे। तो ये रिश्ता क्या है? इस रिश्ते के चलते भारत को ना केवल सीमाओं पर नुकसान हो रहा है, आपने तो बड़ी बड़ी ढींगें हाँकी थी, गुजरात के लोगों को भी और देश के, पूरे देश के लोगों को भी मूर्ख बनाया था कि साहब ढोलेरा में चीन के सहयोग से गिफ्ट सिटी बन रही है, वहां स्मार्ट सिटी बन रही है। स्मार्ट सिटी कहां बनी? स्मार्ट सिटी बनी अरुणाचल में, हमारे बॉर्डर के भीतर आके चाइना स्मार्ट सिटी बना के चला गया। तो उस वक्त आपने चीन के नाम से मूर्ख बनाया, और तो और गुजरात के करिकुलम में चीन की भाषा तक लाए आप। क्या चीन का प्रेम है साहब आपके साथ। चलिए, आपका प्रेम आपको मुबारक हो, देश को नुकसान कैसे होगा? गुजरात के लोगों को इतना भारी नुकसान हुआ और ये मीडिया में नहीं आता तो एक साल तो गुजर चुका था, हमें और आपको तो इसका कोई भान ही नहीं होता, कोई ज्ञान भी नहीं मिलता। तो ये सवाल बहुत गंभीर हैं कि चीन से आपके रिश्ते कितने गहरे हैं और इतने गहरे क्यों हैं कि उसकी कीमत देश की सीमाओं पर भी हमें अदा करनी पड़ती है, गुजरात में के भीतर भी हमें उसकी सीमा, उसकी कीमत अदा करनी पड़ रही है। किस स्तर तक आपके ये रिश्ते हैं? अब तो मुझे लगता है कि ये जो ऐप अनइंस्टॉल करने के जो आपके नारे थे, अब देश यह समझ चुका है कि अब ऐप अनइंस्टॉल करने से काम नहीं चलेगा, सिस्टम में एक वायरस है, अब उस वायरस को निकालना होगा। 2024 की इंतजार हो रही है कि उस वायरस को ही निकाल दें, अब ये ऐप वैप से काम चलेगा नहीं, क्योंकि रिश्ता कुछ और ही है यहाँ। हमारे सवाल हैं, बड़े स्पष्ट सवाल हैं। आप प्रधानमंत्री जी आपके राज्य में ये हुआ, गृह मंत्री जी आपके राज्य में ये हुआ, आपने सर्टिफिकेट देते रहे, क्लीन चिट देते रहे, ये कैसे संभव हुआ? जिम्मेदारी किसकी बनेगी? कैसे एक ऐप उसने यहां आकर बनाई, पुलिस के जवान उसको प्रमोट कर रहे हैं, उसको उसका एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं, उसका विज्ञापन दे रहे हैं। कहां है ईओडब्ल्यू, कहां है ईडी, कहां है सीबीआई, कहां है एनआईए, कहां है डीआरआई? या सिर्फ ये तमाम एजेंसीज विपक्ष के लिए बनी हैं? जहां देश का नुकसान हो रहा हो, देशवासियों का नुकसान हो रहा हो, वेयर are these agencies?
और सरकार क्या जो अपने आप को चौकीदार मानती है, ये ट्रैवल एजेंसी बन गई है स्कैमस्टर्स की। आइए साहब, आइए, लूट के चले जाइए। तो ये सरकार चल रही है या ट्रैवल एजेंसी चल रही है? और डे, डैनी डेटा ऐप को प्रमोट क्यों किया गया, किसके इशारे से प्रमोट किया गया, इसका जवाब ये देश मांग रहा है। इस अभियान के पीछे, इस प्रचार अभियान के पीछे कौन था? खुद पुलिस तो मैं नहीं मानता कि अपनी तरफ से कुछ कर सकती है, बड़ा डिसिप्लिन्ड फोर्स होता है। ये उत्तर प्रदेश की पुलिस आपने देखी अभी टीवी पर, स्क्रीन पर। इस ऐप के पीछे कुछ शेल कंपनीज बनी, वो पैसा यूरोप गया, वो पैसा दुबई गया, यूक्रेन गया, जहां जहां गया, उस पूरा एक व्हाइट पेपर इस विषय में देश के सामने जारी करना चाहिए। देश को जवाब चाहिए। जो 1200 लोगों का 1400 करोड़ लुटा है, वो जवाब मांग रहे हैं। आपके सवाल अलग-अलग रिपोर्ट्स हैं, कुछ जगह 2300 करोड़, कुछ जगह 4600 करोड़। तो आ, मुझे लगता है एक श्वेत पत्र जब आएगा तो ये तमाम जानकारियां सबके सामने आएंगी, जिसमें गुजरात भी हो, उत्तर प्रदेश की पुलिस भी हो, सब जगह से इन्वेस्टिगेशन करके उसके बाद इन सवालों का उत्तर, इन सवालों का जवाब देश को मिलना चाहिए। पहले इस पे
Are you saying that the Prime Minister was directly involved in this scam?
तो I am just asking, how come a prime minister who's who spread a rumor about himself that he is in total control of whatever happens in this country, inside and on the borders, how is it possible that within his state where he comes from, a scam of this nature took place and the man has not been apprehended, he's vanished? How is it possible? Either the Prime Minister's, the, the perception about the Prime Minister is wrong, or something is missing somewhere. We don't know.
Uh, sir, आपने आज ये ये बात उठाई है और आप ये कह रहे हैं ये सीमावर्ती डिस्ट्रिक्ट्स हैं, वहाँ पर ऐसा हुआ, तो एक तरीके से सिक्योरिटी का भी एक बड़ा पॉइंट ऑफ व्यू उसमें उठता है, क्योंकि इससे पहले आप लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करी थी, एक बात उठाई थी, जम्मू कश्मीर में एक व्यक्ति पीएमओ का जो है लेटर लेकर और सारी चीज़ों से चल, से चल रहा था आगे, उसकी भी अब तक बात नहीं हो पाई। तो ये कितना सीरियस आप मानते हैं और किस तरीके की इन्वेस्टिगेशन इसमें होनी चाहिए?
साहब, जो प्रचार होता है ना प्रधानमंत्री के विषय में, वो प्रचार अब तार-तार हो गया, क्योंकि उसकी हकीकत अब सबके सामने आ गई। प्रधानमंत्री का नाम का दुरुपयोग करते हुए एक नहीं, दो नहीं, चार चार, पांच पांच उदाहरण आपके सामने हमने रखे हैं। प्रधानमंत्री जहां से आते हैं उस इलाके से, वाड़नगर से, एक क्रिकेट का एक स्कैम मैंने खुद प्रेस वार्ता की, जहां एक 400 करोड़ रुपए का स्कैम हो गया। और लगातार हम आपको नीरव मोदी, माल्या, ललित मोदी, तमाम आपके सामने हमने चौकसी सब उदाहरण आपके सामने रखे हैं। और अब तो ये हद हो गई कि गुजरात में घुसकर आता है चीन का एक नागरिक, पाटन और बनासकांठा में बैठकर, सीमावर्ती जिलों में बैठकर इतना बड़ा स्कैम करके चला जाता है, न वो गिरफ्तार होता है, न सरकार इस पर कोई उत्तर देती है। ये तो मीडिया का धन्यवाद है कि कुछ आया सामने तो सबकी जानकारी में ये बात आई। तो प्रधानमंत्री के बारे में जो आप एक छवि बनाई गई है, वो छवि बिल्कुल झूठी छवि है। हकीकत यही है इस सरकार की और इस प्रधानमंत्री की कि या तो इन्हें ज्ञान नहीं है क्या हो रहा है इनकी अपनी सरकार में, इनकी अपनी नाक के नीचे, और या ज्ञान है फिर भी हो रहा है। दोनों ही केसेस में सवाल बहुत गंभीर उठते हैं। या तो आप नाकाबिल हो या आप जानते हुए भी आँखें और कान और मुँह बंद रखे हो। देश तो कीमत अदा कर रहा है।
Sir, Congress.